साथियों, एक प्रश्न बहुत ज़्यादा आ रहा है और प्रश्न है, हम भक्ति करते हैं, ईश्वर में ध्यान लगाते हैं, अच्छे कार्य करते हैं, किसी का अहित नहीं करते, जितना संभव हो सकता है सभी की जो है मदद करते हैं, फिर भी हमें कष्ट क्यों आते हैं? फिर लोग हम ही को नुकसान क्यों पहुंचाते हैं? भक्ति करने वालों को, ध्यान करने वालों को, इन्हीं लोगों को कष्टों का सामना क्यों करना पड़ता है? जो भक्ति नहीं कर रहे हैं, भौतिक आनंदों में मस्त हैं, भौतिक जीवन को बहुत आनंद से जी रहे हैं, उनका भक्ति से और इन सब बातों से कोई लेना देना नहीं है, उनका तो सब कुछ और बेहतर से बेहतर होते जा रहा है। लेकिन एक भक्त का, एक ध्यानी का जीवन कष्टमय क्यों? तो साथियों, इस विषय में मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए, सभी के अपने अपने कर्म हैं, उनके कर्म हैं, आपके भी कर्म हैं। प्रारब्ध सभी के साथ है, जो सभी को भोगना है, उनको भी भोगना है, आपको भी भोगना है। लेकिन आप ईश्वर से जुड़ गए, सुप्रीम पावर से जुड़ गए, तो वो अपने स्तर से बहुत कम कष्ट के साथ आपके प्रारब्ध को कटवा देंगे। काटने आपको ही है, वो प्रारब्ध चुकाना आपको ही है। भगवान ने भी जन्म लिए तो अपने प्रारब्धों को चुकाया, अपने प्रारब्धों की पूर्ति की। वो चुकाने आपको ही हैं और चुकाने उनको भी हैं, लेकिन वो अभी मस्त हैं, आनंद ले रहे हैं, ईश्वर में कोई उनका वो ध्यान नहीं है, तो उनके कर्मों की पोटली, प्रारब्ध की पोटली बहुत भारी होती जा रही है। वो बड़े बड़े कष्टों से गुजरेंगे, लेकिन आप जो इन कष्टों से गुजर रहे हैं वो बहुत बड़े हैं, आप समझ नहीं पा रहे, जो कि आपके सामने बहुत छोटे छोटे बन के आ रहे हैं, क्योंकि आपने ईश्वर का दामन थाम लिया, ईश्वर का हाथ पकड़ रखा है। आपको ईश्वर अपने तरीके से उन कष्टों से गुजार रहे हैं। मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूं और इस चीज को हमेशा याद रखिए, जब ईश्वर का हाथ थाम लिया आपने तो भरोसा रखना ईश्वर पे। कोई तुम्हारा बुरा करता करने दो, कहीं कोई इशू नहीं है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, बस जो भी अच्छा बुरा जो भी ईश्वर के चरणों में अर्पित कर दो। तो एक कथा मैं आपको सुना रहा हूं, भगवान कृष्ण और रुक्मणी। रुक्मणी भोजन लेके आई थी भगवान कृष्ण के लिए। भगवान कृष्ण भोजन शुरू करने ही वाले थे।
अचानक से ठिठके, हाथ का निवाला थाली में रखा और खड़े हुए तेजी के साथ, फिर एकदम ठिठके, फिर रुके और बैठ के निवाला वापस उठाया, खाने लगे। अब रुक्मणी ने पूछा, महाराज ये क्या हुआ, ये आप एकदम निवाला छोड़ दिया आपने, एकदम थाली छोड़ के ऊपर उठ गए। तो भगवान मुस्कुराए और बोले, आंख बंद करो देखो। और उन्हें वो थोड़ा फ्लैशबैक में ले गए, क्योंकि घटना जो देखी थी भगवान ने वो घटना गुजर चुकी थी, तो उसी घटना को फिर से दोबारा रुक्मणी जी को दिखा रहे हैं। अब रुक्मणी जी देख रही हैं एक भक्त बड़ी मस्ती में, भगवान के नशे में चूर, भक्ति में चूर, मस्त एकदम गाने में गाते जा रहा, भजन भजन गाते हुए मस्त है। लोग उसे पागल समझ रहे हैं, बच्चे उसे पागल समझ रहे हैं, लोग उसे पागल समझ रहे हैं, उसे उठा उठा के कंकड़ मार रहे हैं, पत्थर मार रहे हैं, लेकिन वो सब में मस्त है अपना, और अपने भजन में, भगवान के भजन में मस्त है वो, और जो है आनंद ले रहा है। जब काफी देर हो गई तो अचानक उसे गुस्सा आया और उसने जिस भक्त को जो मस्ती से गाना गा रहा था, अचानक उसे गुस्सा आया, उसने प्रति उत्तर में पत्थर उठाकर उन पब्लिक भीड़ के ऊपर मारना चाहा, मारा। यही वो पल था जब भगवान भोजन कर रहे थे और वो लोग परेशान कर रहे थे और वो कोई प्रति उत्तर नहीं दे रहा था, बस अपने में मस्त था, भगवान के लिए मस्त था। तो भगवान ने देखा कि ये कोई प्रत्युत्तर नहीं दे रहा है, तो भोजन छोड़ के तत्काल खड़े हो गए थे उसके बचाव के लिए। लेकिन जब उन्होंने देखा इसने तो मेरे से भरोसा ही छोड़ दिया, मुझ पर भरोसा ही नहीं रखा, और पत्थर उठा के अपने बचाव में, अपना बचाव इसने स्वयं जब निश्चित कर लिया, मुझसे भरोसा छोड़ दिया, अपना बचाव स्वयं अपने हाथ में ले लिया, तो फिर मेरा व्यर्थ है। तो साथियों इस चीज को समझ लीजिए, ईश्वर पर भरोसा रखिए। अगर ईश्वर आपको कष्ट दे भी रहे हैं तो वो जानते हैं आपकी क्षमताओं को, आपकी क्षमताओं से अधिक नहीं देंगे, परेशानी होगी आपको, लेकिन जो कष्ट आप भोग रहे हैं वो आपका प्रारब्ध है, आपको भोगना है। आज भोग लेंगे, कम भोगना पड़ेगा, कल फिर कभी इस जन्म में या किसी अन्य जन्म में यही भोगना पड़ा आपको, इस पर बहुत सारी पेनल्टी और वगैरह सब लग के बहुत बड़ा हो चुका होगा ये, अब से भी बहुत बड़ा हो चुका होगा, सब इंटरेस्ट वगैरह सब लगेंगे इस पर। तो जो भी आज चुक जाता है, जो भी आज कष्ट भोग लेते हो आप, अपने आप को बहुत सुखी मानो, अपने बहुत आनंदित मानो कि ईश्वर की कृपा होती है। जब जब ईश्वर की कृपा होती है तब आप कष्टों से गुजरते हैं। जब जब आप कष्टों से गुजरते हैं अपने प्रारब्ध को काटते हैं।
और परीक्षाओं से गुजरते हैं। जब जब परेशानियां आती हैं, आप मजते हैं, आप निखरते हैं, आप वो बनते हैं जो पहले नहीं थे। आप कुंदन बनते हैं। सोना आग में तपने के बाद कुंदन बनता है। हीरे पर जाने कितनी छैनियां, कितनी चोटें पड़ती हैं जब उस पर शाइन आती है, कट निकल के आते हैं। तो जहां भी जितना ज्यादा कष्ट, वहीं उतना ज्यादा विकास होता है। इस चीज को हमेशा याद रखिएगा। और साथियों, ईश्वर का हाथ थामा है, ईश्वर पर भरोसा किया है, ईश्वर पर विश्वास किया है, तो उस विश्वास को बनाए रखो, बनाए रखो, बनाए रखो।